बिग बॉस सिर्फ एक बाशा में सीमितना होते हुए कई इंडियन रिजनल लाइज़ेस में टेलिकास्ट होने वाला एक मात्र रियालिटी लाइव शो है दरसल ऐसा एक शो बनाने का आईडिया वर्ल्ड वाइड पहली बार 1991 में नेधरलांड्स के डच बाशा में जूस्ट कॉलिंस ने नमबर 28 नाम से शुरू किया उन दिनों में कॉलिंस ने ये शो के लिए एक दूसरों को नहीं पहचानने वाले 7 स्टूडेंट्स को सेलेक्ट कर कुछ महिने तक एक ही घर में रखा था इनको ना ही टास या ना ही कोई रेस्टिक्शन्स थे ये ऐसा था कि जैसे कोई होस्टल में रह रहे है हर वीक में एक दिन पार्टिस्पेंट्स अपने एक्स्पिरियेंस का आडियो निकाल कर शो वालों को बेज देते जिसको 20 मिनिट्स प्रोग्राम जैसा एडिट कर तुड़े टीवी में वीडियो के बिना सिर्फ आडियो से ब्राडकास्ट किया जाता था लेकिन उन दिनों में फोन्स जैसे गैजेट्स की मौजुदगी नहीं रहने से इसको ज्यादा पॉपुलारिटी या रेस्पोन्स नहीं मिला फिर 1971 में BBC चैनल में टिलिकास्ट किये गए एन अमेरिकन फैमिली डॉक्युमेंटरी देखकर 1992 में एरिक लॉटर ने अमेरिका में दे रियल वर्ल्ड शो शुरू किया इस शो की खास बात यह थी कि अगर कोई भी पार्टिस्पेंट गलती करता है तो बाकी पार्टिस्पेंट्स उसकी गलती का उसे एसास कराना था इसके फर्स्ट सीजन के 12 एपिसोड्स हर थर्जडे 9-10 पीम एम टीवी में टेलिकास्ट किये जाते थे यह सकस होने से 2019 तक 33 एपिसोड्स टेलिकास्ट किये गये और वसी समय नेदरलैंड के जॉन टीम माल जुनियर ने और नए थीम से बिग ब्रदर शो शुरू किया यह सकस होने से 2000 में अमरिका में भी यह शो शुरू किया गया इसका बेसिक आइडिया Gary Orwell से लिकित 1984 नामक नौवल से लिया गया इसका कॉंसेप्ट यह था कि बिग ब्रदर चोटे चोटे कैमरास से कंटेस्टन्स के बिहेवियर को नोटिस कर पनिश्मेंट दे कर उनमें चेंजस लाते थे यह कॉंसेप्ट जौन को पसंद आने से बिग ब्रदर शो के लिए एक नया घर बना कर उसमें हर जगह 24 आर एक्टिव कैमरास रख कर पार्टिस्पेंट्स पर वाच रखते हुए 2000 इयर में अमरिका में यह प्रोग्रम शुरू किया सभी शोस से बिग ब्रदर ज्यादा सक्सेस होने का रिजन ये था कि 10 पार्टिस्पेंट्स को उनके लिए स्पेशली बनाये गए स्पेशल हाउस में बेच कर 24 आर्स हिडन कैमरास से उनको अबज़व करते हुए सिर्फ आवाज से उनसे बात करना पहले शोस में फुटेज कलेक्ट करने के लिए एक कैमरामन हाउस में रहता था कैमरा के द्वारा पार्टिस्पेंट्स को अबज़व करते हुए हर वीक एक को एलिमिनेट करते हुए फाइनल विननर को फाइव लाग डॉलर प्राइस दिया इस शो ने अभी तक 24 सीजन्स क खरने से और सिर्फ 26 डेस के इस शो को एक्सलेंट रेस्पॉंस मिला 22 सीजन्स कम्प्लीट किये इस शो के सीजन 5 में शिल्पा शेटी विननर बनी इस तरह सक्सस हुआ बिग ब्रेदर शो सभी कंट्रीज में पहुंच गया इंडिया में पहली बार नावंबर 3 टूटोजन् को हिंदी में हर्शद वार्शी के होस्टिंग में बिग बॉस नाम से टेलिकास्ट किया गया फिर सीजन 2 को शिल्पा शेटी और सीजन 3 अमिताब बचन होस्ट करने पर भी अंसससफुल रहा फिर सलमान कान के होस्टिंग में बिग बॉस के सीजन 4 को पॉजिटिव रेस्प में भी टेलिकास्ट करना शुरू किया गया, 2011 में कंणड में, टैमिल और तेल्गु में 2015 में, मल्यालम और मराटी में 2018 में शुरू किया गया, See you again with a new topic in Global Encyclopedia, till then take care and have a nice day.